हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे थे अमेरिकन कांग्रेस। लास्ट सेशन में हमने हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव की रिगार्डिंग किया एंड आज हम इस सेशन में करेंगे Senate, जिसको अपर हाउस कहते हैं, इसकी कॉम्पोजिशन के रिगार्डिंग। सो, पहले करते हैं हम Senate है क्या। जो Senate है ये कांग्रेस का अमेरिका में अपर हाउस है। जैसे टू हाउसेस होते हैं इंडिया में, पार्लियामेंट के टू हाउसेस हैं, lower house and upper house. Upper house को हम कहते हैं राज्यसभा, लाइक this. वहां पर जो अपर हाउस है उसको कहते हैं Senate. जो Senate है अमेरिका में सबसे पावरफुल चैम्बर है इन दिस वर्ल्ड। पूरी दुनिया में ऐसा पावरफुल हाउस किसी भी कंट्री में नहीं मिलता जितना पावरफुल अपर हाउस अमेरिका में है। यहाँ पर जो लोअर हाउस है वो एक वीक हाउस है, लेकिन जो अपर हाउस है सबसे ज़्यादा पावरफुल हाउस है। ये परमानेंट हाउस है। इसकी जो मेंबर्स है सिक्स इयर्स के लिए इलेक्ट होते हैं and every two years one third members retired हो जाते हैं एंड इसको रिप्लेस कर लेते हैं नए मेंबर्स। इस तरह से हाउस है कॉन्टिन्यूस रहता है। एंड इसमें क्या है, इक्वल रिप्रेजेंटेशन दी गई है to the states. So equal representation of the states. वहां पर अमेरिका में फिफ्टी स्टेट्स हैं, तो इस तरह फिफ्टी स्टेट्स के हर एक मेंबर अपने अपने टू रिप्रेजेंटेटिव्स को सेंड करता है। तो इस तरह Senate के टोटल हंड्रेड मेंबर्स होते हैं। जो Senate है, Senate की कॉम्पोजिशन कैसी है, composition of the senate. First thing, इसमें हंड्रेड मेंबर्स है, जैसे इक्वल रिप्रेजेंटेशन में कहा, तो each state has right to send two representatives to the senate. And इसमें ये कहा जाता है जो इक्वल रिप्रेजेंटेशन है it has given to unequal states. इसका मीनिंग क्या है कि अनइक्वल स्टेट्स हैं इनको इक्वल रिप्रेजेंटेशन दी गई है। चाहे कोई स्टेट है छोटी है या बड़ी है, चाहे उसमें रिसोर्सेज कम है ज़्यादा है, पॉपुलेशन ज़्यादा है या कम है, सबको इक्वल रिप्रेजेंटेशन दी गई है। सभी की सभी स्टेट्स अपने टू रिप्रेजेंटेटिव हैं, इनको ही Senate में सेंड करती है। तो ये किन से प्रिंसिपल पर बेस्ड है, principle of equality has been adopted. इसका मीनिंग हुआ कि किसी के साथ कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया गया, सभी स्टेट्स को इक्वल ही माना जाता है। एंड मेथड ऑफ इलेक्शन, जो Senate के मेंबर्स हैं इनकी इलेक्शन कैसे होती है, उसका कौन सा मेथड है।
जब Senate को स्टार्ट किया गया था तो इसमें स्टार्टिंग में जो मेंबर थे उनको इनडायरेक्टली इलेक्ट किया जाता था। हर एक स्टेट की टू रिप्रेजेंटेटिव्स आएंगे तो वो इनडायरेक्टली स्टेट लेजिस्लेचर हैं, इनके द्वारा ही इलेक्ट किए जाते थे। तो स्टार्टिंग में Senate के मेंबर कौन थे? इनडायरेक्टली थे, जो स्टेट लेजिस के द्वारा इलेक्ट किए जाते थे। लेकिन जो इनडायरेक्ट इलेक्शन है इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स थी, इसके बहुत ज़्यादा डीमेरिट्स थे। वो कौन से थे कि इसमें जो बहुत ज़्यादा मोस्ट फेमस पर्सनैलिटीज हैं या फिर जो रिच क्लास है सिर्फ वो ही Senate में आती थी। इससे करप्शन बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रही थी। इसको रोकने के लिए 1913 से क्या हुआ, सेवनटीन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होती है जिसके थ्रू डायरेक्ट इलेक्शन की प्रोविजन की जाती है। अब इनके मेंबर भी वैसे ही इलेक्ट किए जाते हैं जैसे हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के मेंबर्स हैं उनको इलेक्ट किया जाता है। उनके मेंबर्स को 18 इयर्स एंड अबव सभी सिटीजन्स को राइट दिया गया है कि वो वोट दे सकते हैं और अपने मेंबर इलेक्ट करते हैं। लाइक this वही इलेक्ट्रोल हैं, वही मेंबर्स हैं जो Senate के मेंबर्स हैं, इनको इलेक्ट करते हैं। तो इस तरह पहले इंडायरेक्ट मेथड थी, लेकिन आज के टाइम में डायरेक्ट इलेक्शन मेथड का रूल है। नेक्स्ट is qualifications. जो मेंबर्स हैं Senate के मेंबर्स की क्या-क्या qualifications हो सकती हैं। First one is minimum age of 30 years. पहले क्या था, जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है इसमें 25 इयर्स था, लेकिन Senate में कितना है, 30 इयर्स, 5 इयर्स प्लस। एंड सेकंड क्या है, he must be citizen of America at least for the last 9 years. जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है उसमें कितने इयर्स हैं, 7 इयर्स। हियर कितनी है, 9 इयर्स। एंड इसमें ये कहा गया है he must be resident of state from which he is contesting the election. वो उसी स्टेट का मेंबर होना चाहिए जिस स्टेट से रिप्रेजेंटेटिव बनकर आएगा। मीन जिस स्टेट में वो रिजाइड कर रहा है उसी स्टेट को ही रिप्रेजेंट कर सकता है, किसी और स्टेट में जाकर इलेक्शन नहीं लड़ सकता। इस तरह जो Senate के मेंबर्स हैं इनकी जी qualifications हैं। अब करते हैं हम इनका tenure, कोरम एंड सेशन। जो मेंबर्स हैं इनका tenure कितना है, जी 6 इयर्स के लिए इलेक्ट किए जाते हैं। जो Senate है परमानेंट हाउस है, इसीलिए 1/3 मेंबर्स हैं हर 2 इयर्स के बाद रिटायर्ड हो जाते हैं और इसके बदले नए मेंबर्स हैं वो इलेक्ट हो जाते हैं। तो जो कोरम है, जब सेशन स्टार्ट करना होता है, सेशन स्टार्ट करने के लिए कोरम कितने मेंबर्स चाहिए, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी, जिसका मीनिंग क्या हुआ, एटलीस्ट 51 मेंबर्स अगर Senate में प्रेजेंट होंगे तभी जो सेशन है वो चल सकता है, मीटिंग्स की प्रोसीडिंग हो सकती है। एंड जो सेशन है, सेशन कब स्टार्ट होता है? जब हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है इसका सेशन स्टार्ट होता है तभी ही Senate का हाउस भी स्टार्ट होता है। और ये डेट फिक्स है थर्ड जैन एवरी ईयर, हर साल थर्ड जनवरी को ये सेशन है स्टार्ट हो जाता है। और जो प्रोरोग कब होता है इसका डिसीजन हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स हैं एंड सेनेट्स हैं, इन दोनों के चेयरमैन हैं आपस में मिलकर डिसाइड करते हैं कि जो सेशन है इसको कब प्रोरोग करना है। अगर कोई डिसीजन नहीं हो पाता तो प्रेसिडेंट खुद डिसाइड करता है कि सेशन को कब प्रोरोग खत्म करना है। Next is chairman of the Senate. जो Senate है, Senate का चेयरमैन कौन होता है? वाइस प्रेसिडेंट है। Vice president is the president of the Senate. जो वाइस प्रेसिडेंट है इसके टू ही फंक्शंस है, या तो वो Senate को रिप्रेजेंट करेगा, उसका प्रेसिडेंट बनता है। अगर प्रेसिडेंट का ऑफिस वीकेंट है तब उसका एज अ सक्सेसर काम करता है। तो जो वाइस प्रेसिडेंट है ये क्या है, Senate का प्रेसिडेंट होता है। इनकी मीटिंग है, इनकी मीटिंग को प्रिजाइड करता है। जो वाइस प्रेसिडेंट है वो Senate का मेंबर नहीं होता, इसीलिए उसको अपने वोट कास्ट देने का कोई राइट नहीं है, वो वोट कास्ट नहीं कर सकता। वो वोट इसी कंडीशन पर कास्ट कर सकता है जब हाउस में टाई हो जाए, मीन्स इक्वल इक्वल डिस्कशन में वोट्स होती हैं, तब वाइस प्रेसिडेंट वोट डालता है। अदरवाइज वाइस प्रेसिडेंट सिर्फ मीटिंग को प्रिजाइड ही करता है। और वहां पर प्रो टेम्पोर प्रेसिडेंट भी होता है जो मीटिंग को प्रिजाइड करता है in the absence of vice president. अगर वाइस प्रेसिडेंट ऑफिस में नहीं है, जैसा वो मीटिंग है वो प्रिजाइड नहीं कर सकता, वहां पर Constitution के अकॉर्डिंग एक मेंबर है उसको इलेक्ट किया जाता है जो मीटिंग्स को प्रिजाइड करता है। Next is salary of the members. जो मेंबर्स हैं इनकी सैलरी कितनी है? जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, मेंबर्स हैं, इनकी सैलरी है one lakh seventy four thousand dollar per annum. और इसके साथ बहुत सारे अलाउंसेस हैं वो भी इनको दिए जाते हैं, फैसिलिटीज हैं दी जाती हैं। एंड वहाँ पर Senate में भी मेजोरिटी एंड मिनॉरिटी लीडर होता है। जो मेजोरिटी एंड मिनॉरिटी का लीडर होता है उसकी सैलरी होती है one lakh ninety three thousand four hundred dollar per annum. तो लीडर की सैलरी थोड़ी सी ज़्यादा होती है।
Then privileges to the members, जो मेंबर्स हैं उनको क्या-क्या प्रिविलेजेस मिली हुई हैं। फर्स्ट वन इज, जब भी सेशन चलता है, सेशन की ड्यूरिंग किसी भी मेंबर को सिविल सूट के रिगार्डिंग अरेस्ट नहीं किया जा सकता। No member can be arrested in a civil case during the session. तो ये प्रिविलेज दी गई है, वो जो कुछ भी हाउस में कहते हैं उनके अगेंस्ट कोई भी एक्शन नहीं लिया जा सकता है और मेंबर्स को फोर्स नहीं किया जा सकता to give evidence in a court. इस तरह इनको ये प्रिविलेजेस दी गई हैं। एंड वहाँ पर एक चीज़ है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच, जो Senate के मेंबर्स हैं क्या उनको फ्रीडम ऑफ स्पीच मिली है या नहीं मिली। तो freedom of speech in the house, जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है इसमें फ्रीडम स्पीच तो है लेकिन टाइम कम होता है एंड मेंबर्स ज़्यादा होते हैं, इसीलिए सबको प्रॉपर टाइम नहीं मिल पाता। लेकिन Senate में क्या है, हंड्रेड मेंबर्स हैं, इसीलिए वहाँ पर सबको ज़्यादा टाइम मिलता है बोलने का। तो वहाँ पर क्या कहा गया है, anyone can speak again and again on the same issue. Same issue पर वो बार-बार बोल भी सकता है, लेकिन वहाँ पर एक वर्ड और यूज किया जाता है। वहाँ पर जो मेंबर्स हैं बहुत ज़्यादा बोलते हैं। एक दिन ऐसा आया किसी इशू पर डिस्कशन चल रही थी तो एक मेंबर हैं वो पोइम सुनाने लगते हैं और वो दो दिन पोइम ही सुनाते रहते हैं, इसीलिए वहाँ पर एक वर्ड यूज किया जाता है फिलीबस्टर। फिलीबस्टर का मीनिंग क्या है, इसको एक इवल नेम दिया गया है, मीन्स इसको नेगेटिव नेम कहते हैं। इसका मीनिंग हुआ मिस यूज द फ्रीडम। वहां पर जो मेंबर्स हैं अपनी फ्रीडम ऑफ स्पीच है इसका मिस यूज करते हैं एंड ऑब्स्टेकल्स क्रिएट करते हैं ताकि बिल को टाइम पर पास ना किया जाए। जो बिल है उनकी मर्जी के अकॉर्डिंग, उनके फेवर के अकॉर्डिंग होगा तो जल्दी पास हो जाता है। अगर वो नहीं चाहते बिल पास हो तो फिलीबस्टर की तरह वो स्पीच देते रहते हैं और वहां पर डिस्कशन हो, हो नहीं पाती एंड वो बिल पास नहीं हो पाता। तो misuse the freedom and create hindrance in the passage of the bills through irrelevant speeches. जो उनकी वो स्पीचेस थी वो क्या थे, इरेलीवेंट। दो दिन आप हाउस में पोएम सुनाए जा रहे हो, ये क्या है, इरेलीवेंट स्पीच है। तो इसको खत्म करने के लिए वहां पर क्लोजर रूल स्टार्ट किया गया है। ये कब स्टार्ट हुआ, 1917 में। क्लोजर रूल, जब कोई इरेलीवेंट स्पीच दे रहा है तो इरेलीवेंट स्पीच को बंद करने के लिए क्लोजर बिल लाया गया। क्लोजर मोशन के अकॉर्डिंग क्या होता है, Senate में जितने भी मेंबर प्रेजेंट हैं अगर उनमें से वन सिक्स मेंबर ये इंट्रोड्यूस कर दे कि हम चाहते हैं जिस स्पीच खत्म होनी चाहिए, अगर वो हाउस में टू थर्ड मेजोरिटी के साथ वो मोशन है पास हो जाए तो वो इरेलीवेंट स्पीच है, उसको बंद करना पड़ता है। It can be introduce by one six of the members. अगर जो मोशन है जो इंट्रोड्यूस किया गया उसको एक्सेप्ट कर लिया गया तो two third majority of member present, तो इस डिबेट को क्या किया जाता है, क्लोज किया जाता है। इस तरह जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है इसका मिसयूज भी हो रहा है और इस प्रॉब्लम से बचने के लिए क्लोजर रूल लाया गया। तो इस तरह जो Senate की कॉम्पोजिशन है ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, इसमें मेंबर्स को फुल फ्रीडम दी गई है, इसको बहुत ज़्यादा पावर्स दी गई हैं। ये दुनिया का सबसे पावरफुल हाउस है। तो आज हमने इस सेशन में Senate की कॉम्पोजिशन की, नेक्स्ट सेशन में हम करेंगे powers of the senate. Hope so कि आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो post it in the comment box and video अच्छी लगी तो please like and share with your friends. Thank you so much and have a nice day.